तो चलिए छात्रों, यहाँ पर आपका मौज हो चुका है क्लास आपका सेवन का विषय आपका हिंदी का देखिए अर्धवार्षिक मूल्यांकन यानी आपका Half yearly एग्ज़ाम का पूरा आपका यहाँ पे Real पेपर आ चुका है। देखिए यहाँ पे आपका सात नवंबर का आपका यहाँ पे हिंदी का Real पेपर आ चुका है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और छात्रों, ये पेपर पूरा मेरे पास यहाँ पे आ चुका है। देखिए पूरा पेपर यहाँ पे है। टोटल इसमें आपके 22 क्वेश्चन है, 50 नंबर का पेपर आपका यहाँ पे, जैसा आपकी ब्लूप्रिंट आपने देखा होगा। तो देखिए आपके एक से लेकर दस तक के क्वेश्चन आपके इसमें यहाँ पे देखिए आपके ऑब्जेक्टिव होंगे। आपको डाउट लग रहा होगा क्या सर आपको यहाँ पे पचास नंबर का ही है, तो चलिए आपको मैं इसका आपको प्रूफ दिखाता हूँ कैसे आपका यहाँ पे Real पेपर आपका यहाँ पे आ चुका है। एक एक क्वेश्चन अभी आपको दो चार घंटे के अंदर आपको याद कर लेना है, क्योंकि सुबह आपका ये वीडियो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। पार्ट बाय पार्ट आपको यहाँ पे दो पार्ट में पूरे आंसर दे देंगे। देखिए आपके दस क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव है, है ना, तो एक दो तीन और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपके टोटल आपके ऑब्जेक्टिव यहाँ पे दसवां आपका खत्म हो जाएगा दस नंबर का, ठीक है। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका ग्यारहवा, तो ग्यारहवा क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए आपका तीन नंबर का, तो ग्यारह तीन आपका चौदह और चौदह देखिए दस दस हो गया, और दस तीन तेरह और तेरह तीन आपका सोलह और सोलह तीन आपका उन्नीस नंबर। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका उन्नीस तीन आपका यहाँ पे हो जाएगा बाईस और बाईस तीन कितना होगा आपका पच्चीस, पच्चीस तीन आपका अट्ठाईस और अट्ठाईस तीन आपका यहाँ पे हो जाएगा कितना इकतीस और इकतीस तीन चौंतीस, चौंतीस तीन सैंतीस और इसके बाद आपका यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे बीसवा आ जाएगा आपका यहाँ पे चालीस, ठीक है। और चालीस के बाद आपका यहाँ पे इक्कीसवां क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपका आएगा इक्कीसवां पांच नंबर का आपका पैंतालीस और आपका लास्ट क्वेश्चन आपका बाईसवां देखिए यहाँ पे आपका पांच नंबर का यानी आपका पचास, पूरा पेपर आपका पचास नंबर का आ चुका है। फटाफट आप यहाँ पे वीडियो को लाइक करिए, आपको अच्छा लगे दिल से पसंद आए तभी लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप यदि सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले हर एक वीडियो का सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो फटाफट आप इसे यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्लास आपका सेवन विषय हिंदी परीक्षा आपको तीन घंटा समय मिलेगा, है ना। तो आपको आंसर इसी आपको पेपर पर करना है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है, क्या क्वेश्चन दिया है, प्रश्न को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से आपको सही विकल्प चुनकर आपको लिखना है। तो मेरे प्यारे रसगुल्लो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन, इंदौर शहर के राजवाड़ा में राजभवन है, ठीक है, लोक माता अहिल्याबाई का, बापसन लक्ष्मीबाई का। तीसरा क्वेश्चन आपका सुभद्रा कुमार चौहान का या फिर आपका दुर्गावती का, ठीक है। अब देखिए अब आपको आंसर की बात करूं तो यहाँ पे आंसर जो आपका इंदौर शहर है ना, तो यहाँ पे आपका राजबाड़ा आपको जो राजभवन है वो आपका लोकमाता अहिल्याबाई का है। किसका है आंसर आपको ए नंबर करना है, लोकमाता अहिल्याबाई। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन, बुंदेली के पितृ पुरुष कौन से हैं? डॉक्टर सर हरि सिंह गौर, ईसुरी भूषण या फिर आपका पद्मा का, ठीक है। तो देखिए आपका जो बुंदेली है, ठीक है, तो इसके आपके पितृ पुरुष यानी आपके इसके जनक की बात करें तो यहाँ पे कहलाते हैं डॉक्टर हरि सिंह गौर, ठीक है, इन्होंने ही क्या किया था, यहाँ पे सागर विश्वविद्यालय का यहाँ पे स्थापना किए थे। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका तीसरा आता है, भारत भवन आपका स्थित है कहाँ पे है, एक नंबर क्वेश्चन। तो चलिए पहला पेज हो गया। इसके बाद आपका यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे ये आता है क्वेश्चन। तो इसके आंसर की बात करूं, इंदौर में है या फिर जबलपुर में है या फिर दिल्ली में है या फिर आपका भोपाल में, तो राइट आंसर आपका यहाँ पे भोपाल हो जाएगा। आपका भारत भवन भोपाल में है, आंसर आप यहाँ पे लिख दीजिए। इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपका आता है, यहाँ पे दतिया प्रसिद्ध है किसके लिए, शारदा देवी मंदिर के लिए, पीताम्बरा पीठ के लिए, बामन गज प्रतिमा के लिए या फिर आपका साल भंजिका के लिए, ठीक है। एक नंबर क्वेश्चन, अगर मैं आंसर की बात करूं तो किस लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पे आपका देखिए पीताम्बरा पीठ के लिए, ठीक है। तो राइट आंसर आपको यहाँ पे पीताम्बरा पीठ के लिए हो जाएगा। और आपको यहाँ पे ना तो आपका ए होगा, ना तो आपका सी होगा, ना तो आपका डी होगा, ठीक है। वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो में गर्दा मचा देंगे, आपको यहाँ पे टॉपर बना देंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखिए पांचवा क्या लिखा है, कर्मवती कहाँ की रानी थी, झांसी की थी, कालपी की या फिर मेवाड़ की या फिर आपका इंदौर की। देखिए कर्मवती बात की जाए तो यहाँ पे आपका मेवाड़ की रानी थी, कहाँ की थी, आपका मेवाड़, आपका इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका छठा, नेहरू जी ने अपनी भस्म कहाँ बिखेरने की इच्छा व्यक्त की थी। आपको देखिए आंसर एक नंबर का नदियों में, खेतों में, पर्वतों में या फिर आपका समुद्र में, ठीक है। तो नेहरू जी कहते पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे भारत के पहले आपके प्रधानमंत्री थे। बात करूं आंसर की तो आपको आंसर यहाँ पे आपको नदियों में, ठीक है। इन्होंने व्यक्त किया था कि आपका नर्मदा की नदी में बहा दिया जाए, आपकी जो प्रसिद्ध नदियां हैं गंगा हो गए, इन सभी में आपका बिखेरा जाए, ठीक है, जिससे यहाँ पे क्या है सभी को यहाँ पे प्रेरणा मिले। और इसके बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, दीपू कौन सी कक्षा में पढ़ता था, तीसरी कक्षा, चौथी कक्षा, पांचवी कक्षा या फिर आपका पहली कक्षा, ठीक है। तो आप यहाँ पे कमेंट करिए कौन सा आपका कक्षा में दीपू पढ़ता था, आपने पार्ट पढ़ा होगा दीपू वाला पार्ट है ना, तो आप बताइए। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए आठवां, तानसेन और बैजू बावरा की संगीत स्पर्धा कहाँ हुई थी, ओरछा में, ग्वालियर में, आगरा में या फिर आपका दिल्ली में, ठीक है। तो तान तानसेन और बैजू बावरा की बात कर रहे हैं, राइट आंसर आपको यहाँ पे बी नंबर आपका ग्वालियर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आठ कंप्लीट होते हैं, आंसर आपको यहाँ पे यहाँ लिखना है। और इसके बाद कवि के अनुसार कुल्हाड़ी को डैश डैश सुगंधित करता है, तो कवि के अनुसार किसे करता है, देखिए फूल, चंदन, हवा या फिर भंवरा। तो देखिए बात करें कुल्हाड़ी को कौन सुगंधित करता है, आपका यहाँ पे चंदन आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। ना तो आपका यहाँ पे भंवरा नहीं होगा, ना तो फूल होगा, ना तो हवा होगा। चलिए तो आपका यहाँ पे आंसर हो गया। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन, तुलसीदास ने संत को डैश डैश के समान कहा है। आपका आंसर देखिए ऑप्शन है कौवा, हंस या फिर बगुला या फिर आपका कोयल। तो तुलसीदास ने संत को यहाँ पे कहा है किसके रूप में कहा है, आपको यहाँ पे हंस के रूप में कहा है। आंसर आपको वन नंबर यहाँ पे लगा देना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे लघुत्तरीय क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ग्यारह से लेकर बीस तक क्वेश्चन निर्देश दिया, नीचे दिए गए प्रश्नों के आपको उत्तर लिखना है। क्या क्वेश्चन दिया है, मेरी भावना कविता में कवि ने किन पर आपका समभाव रखने की बात कही है। तो देखिए यदि आपका आंसर की बात की जाए तो आप इसमें लिखिए इस कविता के माध्यम से आंसर लिख दीजिए। इस कविता के माध्यम से आपको मैं जो लिखूंगा आप लिख दीजिए, इस कविता के माध्यम से कवि ने, है ना, माध्यम से कवि ने ठीक है, तो मैंने आंसर लिख दिया है, आंसर कर दीजिए। इस कविता के माध्यम से कवि ने दुष्ट, निर्दयी व फिर कुमार यानी कुमार गत हो, ठीक है, आपका जो आपका यहाँ पे रास्ता भटक गए हैं, गलत रास्ते पर चलने वालों के प्रति समभाव रखने की बात कही है। तीन नंबर आपको इससे मिल जाएगा। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है, काल क्या है, काल के आपको भेद लिखना है। तो देखिए आप जानते हैं क्या है, अगर उत्तर की बात करूं तो काल क्या होता है, तो काल आप यहाँ पे लिखकर आप इसमें डैश लगाइए, लिख दीजिए समय का बोध कराने वाले, ठीक है, समय का बोध कराने वाली क्रिया, ठीक है, कराने वाली क्रिया काल कहलाता है, ठीक है, काल कहलाता है। अब इसके बाद आपको लिख देना है, देखिए इसके भेद की बात कर रहा है तो आप लिख दीजिए काल के यहाँ पे आपके तीन भेद होते हैं, ठीक है, तो काल के भेद कितने हो जाएंगे, काल के आपके तीन भेद। पहला आपका होता है क्या क्या होता है, देखिए आपका पहला होता है, पहला आपका होता है वर्तमान काल, ठीक है, आप लिख दीजिए वर्तमान काल। और इसके बाद लिखिए दूसरा आपका यहाँ पे होता है आपका भूतकाल होता है, एक होता है कि नहीं होता है, यानी जो आपका जो भूतकाल यानी आपका जो बीत गया है, ठीक है, भूतकाल जो बीत गया, आप लिख दीजिए यहाँ पे आपको समझने के लिए। और इसके बाद देखिए तीसरा पॉइंट क्या लिखा है इसमें, यहाँ पे लिखा है वर्तमान काल और भूतकाल, और तीसरा आपका यहाँ पे लिख दीजिए आपका भविष्य काल, ठीक है, आपका ये तीन ही होते हैं भविष्य काल यानी आपका आने वाला समय, ठीक है। आपको यहाँ पे देखिए काल क्या है, तो समय का बोध कराने वाले क्रिया को आपको यहाँ पे काल कहलाता है। और काल के भेद क्या है आपके, देखिए वर्तमान काल, भूतकाल और आपका भाई भविष्य काल, ठीक है। यहाँ पे आंसर मिल गया आपको क्वेश्चन आपके बारह तक के आंसर। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपके पे तेरहवां लिखा है, बिना अलार्म के दीपू कैसे सुबह उठ जाता है। और इसके अलावा देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे चौदहवां है, है ना, तो चौदह आपको मुहावरे बताना है। इसके बाद आपके जितने भी क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखिए अगर मैं बात करूं आंसर की, तो चलिए आपको क्वेश्चन आपको तेरहवां का भी आंसर आपको दे ही देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन लिखा है बिना अलार्म के दीपू कैसे उठ जाता है, तो देखिए आंसर लिखिए, रात को सोते समय अपने सिरहाने पर रखे तकिए से सुबह उठने को कहकर सोता था कौन, तो आपका पे दीपू, ठीक है। और दीपू आपका, दीपू इस प्रकार सुबह, है ना, जो आपका क्वेश्चन लिखा गया है यहाँ पे क्या लिखा है, सुबह दीपू इस प्रकार सुबह बिना अलार्म के, है ना, बिना आपका अलार्म के यहाँ पे ठीक समय पर आपका उठ जाता, ठीक है, ठीक समय पर आपका उठ जाता था। आप यहाँ पे आंसर लिख दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको पूरा आंसर करना है कि रात को सोते समय अपने सिरहाने पर रखे तकिए से क्या करता था दीपू, कहता था कि आपका पे मुझे सुबह उठना है। और जैसे यहाँ पे आपका सोया, सोने के बाद यहाँ पे अचानक क्या होता था, आश्चर्यजनक रूप से ठीक प्रातःकाल में आपका यहाँ पे उठ जाता था। तो आपको आंसर यहाँ पे कर देना है। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन हमने आपको यहाँ पे आंसर कहाँ तक बता दिया। आप क्वेश्चन देखिए हमने आपको यहाँ पे तेरह का आंसर दे दिया, इसके साथ आपका बारहवां और आपका यहाँ पे ग्यारहवां, ठीक है। और देखिए मैंने आपके सारे ऑब्जेक्टिव के आंसर यहाँ पे आपको दे दिया है।
अगले क्वेश्चन से देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन आपका चौदह और इसके बाद आपका यहाँ पे पंद्रहवा क्वेश्चन और इसके बाद आपका सोलहवा, है ना? सोलह के बाद आपका सत्रहवा क्वेश्चन, अठारहवा क्वेश्चन और आपका उन्नीसवा, इनके सभी के आंसर और इसके बाद आपका यहाँ पे बीसवा, इक्कीसवा और आपका यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन आपका बाईसवा, ठीक है? इन सभी के आंसर आपको नेक्स्ट पार्ट पर लेकर आएँगे और ए टू जेड क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया जाएगा। फटाफट आप यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए आने वाले हर एक आपको Real पेपर मिल सके। जय हिंद, जय भारत।
तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।